Hello, my district of class 12th science. Today we discuss a new chapter. And chapter is application of derivatives. First volume में ये last chapter है application of derivatives जो हम डिसकस करने आज. इसमें ज्यान दरीमानी पाथ ये है, कि हम derivatives, means single derivative, field double derivative, field triple derivative, means first order derivative like dx upon dy, second order derivative like d to x upon dy square, and third order dqy over dxq. तो हम इस पर ऐसे इनको यहां पर यूज करेंगे, जो derivatives हैं, चाहिए वो single derivative हो, double derivative हो, उन derivatives को हम यहां पर यूज करेंगे, चैप्टर का नाम है application of derivatives, means derivatives को हम real life से कैसे जोड़ते हैं, वो सम यहां प्यारेगा, application of derivatives में, जीकिए, सबसे पहला को यहां पर इस बास में पढ़ेगी, जो कि यहां पर एक सबसे पहला पढ़ेंगे, exercise point 1 में, rate of change, rate of change, कि change किस rate के साब से हो रहा है, ठीक है, change किस के according हो रहा है, वो आप समझेगे, जैसे, जब आप differentiate करते हैं, y of respect to x, और निकालते हैं, dy over dx, suppose as of that y equals 2x square, plus 5x plus 6, और वहां से आप निकालते हैं, dy on dx, तो सबसे पहले हां पर ध्यांदने वाली बात यह होगी, कि dy on dx में, कौन dependent है, और कौन independent है, देखो, dy on dx में, आपने differentiate किया, y to respect to x, तो ध्यान रखनाया मेंशा, जिस variable respect में आप कर रहे हैं, differentiation, फिर चाए को variable x हो, variable t हो, variable theta हो, उसको हम कहते हैं, independent, और जो उपर आता है, फिर चाए यहांपे y आए, यह जो भी आए, वो होता है, वैसा, dependent, ठीक है, जैसे, आप यहांपे x की different, different value कुट कीजिए, तो उसके according, y अपने आप कुन बैदो सो पंजिल करता रहेगा, x जब 1 है, तो y उसको यहां नहीं जाएगा आपको, जब x2 है, यहां नहीं जाएगा आपको, ठीक है, तो जहां दरना है, यहां नहीं जाएगा आपको डिफरेंसियेट कीए है, उसमें, जिस function को आप डिफरेंसियेट कर रहे हो, अब यहां कर रहे हैं, function y को डिफरेंसियेट, तो y यहां पे dependent है, और जिसके respect में कर रहे हो, means with respect to x, or with respect to theta, तो वो हो जाएगा वहां पे independent, ठीक है, यह बाद अपने दिमाख माट बठा लेना, कि जब किसी function को आप डिफरेंसियेट कर रहे हो, तो वो function अपने आप में dependent है, और जिसके respect में कर रहे हो, वो अपने आप में independent है, तो यहां पे ध्यान कर रहा है, x वो independent है, और y, वो dependent है, ठीक है, जैसे आप निकालते हो, dx फोन d theta, theta is independent, but x is dependent, आप निकालते हो, dy फोन dt, t is independent, but y is dependent, तो ध्यान रत्मा है, derivatives में, निकालते साथ है derivatives, आप जिसके respect में differentiate कर रहे हो, वो तो वहां पे independent है, और जिस function को लेकिछ चले हो, जिसको differentiate कर रहे हो, वो वहां पे dependent है, ठीक है, तो जो दिवा अपन dx आपने पढ़ाया, आपने जो यह पढ़ाया, पहले उन derivatives का मतलब समझे कि वो होता क्या है, ठीक है, समझाया कुछ, अब सुनो इबात को, डी आपन दी एक्स, यह positive होगा, लेकिन तब होगा, जब x increase हो रहा है, तो साथ में y increase हो रहा है, या फिर x decrease हो रहा है, साथ में y decrease हो रहा है, लेकिन यह negative तब होगा, जब x increase हो जाए, और y decrease हो जाए, जब y increase हो जाए, x decrease हो जाए, ठीक है, जब x और y सेम साथ में moment करेंगे, फिर चाहिए वो increasing में हो, या decreasing में में हो, तब तब dy एक्स के लिए पोजिटिव रहेगी, लेकिन जब यह अपोजिटिव मेंट करेंगे, कि एक बढ़ रहा है, एक गढ़ रहा है, तो उस case में यह negative हो जाएंगे, ठीक है, ध्यान लगतना आपको ये बाद, ये बाद आपके NCRT में नहीं हुई है, जब आप उन्से जो ध्यान से पढ़ा होगे, NCRT के दो छोड़ी होते हैं चेप्टर से स्टार्टिंग की, उसको जब ध्यान से पढ़ा करो, ठीक है, चलिक है, तो इस तरह से, ये मेरे फास्ट में बेलिवेटिव के बाद, ठीक है, इस चेप्टर दू रेट उचीन पढ़ेंगे, रेट उचेंज मेंज ग्रेट शेवेटिवादे गीएक्स अवहानन पढ़ेंगे की हम भी दिखेंगे, जो एस तो रेट उचेंज हो रहा है, तो नहीं गएक्स अवहाँ, वो जो द्यूख्टे ही हो रहा है, यह वोलुम के रस्पेक्ट में हो रहा है यह इस्पीड के लिए हो रहा है जिसके लिए हो रहा है वो हमेशा नीच आएगा means उसके रस्पेक्ट वाला ही डायूटिक्स वहां पे आएगा ये दी रेट ऑफ चेंज टाइल के रिकार्डिंग और आए तो इसे होता है वैसे आप जिरे सीख जाओ के इस चैप्टर जो पोलूम को डिश्कस करेंगे च्छिए च्छिए डिश्कस हरते हैं एकसरसाइस 6.1 Accessories 6.1 पेज नमबर है 197 लिए को इस नमबर है और क्वेशन नमबर फटा बटा फटा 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 बन देखी वो कह रहा है Find the rate of change नमदे जांसे Find rate of change of the area means with respect to its radius R जैने की हमें rate of change निकालना है area का with respect to radius R it means DA upon DR नमदे बस यह वाद से जुचनिया को उन्होंने कावा है Find rate of change of the area with respect to radius means R जिसके रेस्पेक्ट में है वो नीची आएगा प्रिक्या आप जब लिखते हो ना जब करतो लिफेंसेशन आप लिखते हैं आप लिखेंसेटिन विखेंसे रेस्पेक्ट टो X तो द्यवाइ पूँ येच सकता हैं थीक है तो यहां पर कह रहे हैं Find rate of change of the area with respect to radius इंडिकेशन मिल जाया कि यह में डी ए एकोंट डी आर निकानना है चलिए फिर आगे बोल रहे हैं वैं फिर्स पार्ट में दिया हुआ है रेटिस के रिकारड़ी किसका एरिया है वह सर्कल के बाद कर रहे हैं उसका रेट आप तब तब निकारिये जब रेडिस हो चुकी है पीर और जब हो चुकी है फोर ठीक है सब्सक्राइब चलिए लेट आर बिज रेडियस और शर्कल के रेडियस से वह आर है ठीक है सर्कल ऐसे आप बनाओगे आर विज बनाओगे है स्याँ अवह पंद रार खाता है है कि दिफ्रेंटिएट विद रेस्टेट टू आइए जब करेंगे आप डिफ्रेंटिएट आर स्क्वार को तो आर स्क्वार को तो आर ठीक है तो दिफ्रेंट आर आजाएगा तो आप पर देश्क अब वह रहे हैं कि में रिकान में एक पर देख्वार को तो तब मेरे पास में देख्वार को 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 देख इस तरह से question no.1 पुरा हो गया, चलिए आपी, question no.2, question no.2 में कहा है रहे हैं, devolving over cube, अब cube की बास करने है, cube में कहा है रहे हैं, cube में कहा है value, side की बास करने है, if side is x, then volume will be x cube, आप जाने के रहे हैं, and surface area will be 6 time of side square, it means 6 x curve जाएगा, चलिए आपी, devolving over cube is increasing at the rate of 8 cm3 per second, जाने इस बाते, यह जो आपको दिया है, 8 cm3 per second की rate of change है, volume का, with respect to time, it is db upon dt, question no.2, आपको rate of change दिया गया है, volume में, और क्या दिया गया है, 8 cm3 per second, ठीक है, per second दिया है, it means time की बास कर रहे हैं, तो आप लिखेंगे, कि भाई, db upon dt हमें जाने गया है, 8 cm3 per second, चलिए, पर यह जाने, how fast is the surface area increasing, volume में rate of change दे करके, अब surface की बास कर रहे हैं, वो कहर रहे हैं, how fast is the surface area increasing, when length of an inch is 12 cm, ठीक है, यहीं कि हम से उच्छा जा रहा है, surface area में होने वालब change, चलिए जाने, एक काम रहते हैं, पहले बनाते हैं, Q, माल ये काम क्यूटी, side x है, जाब side, let, this side of cube is x, then, volume will be x cube and surface area equals to 6 x square, ठीक है, यहां तक आप सब आ जाएंगे, चलिए, volume हमारे पास में x cube है, इसको differentiate की जिया, टीक रेस्पेक्ट में, differentiate with respect to t, अब देखो जब इस को differentiate करेंए t के रेस्पेक्ट में, तो मेरे पास में आएगा db upon dt, मेरे पास में आएगा db upon dt, क्योंकि हम differentiate करेंए इसको टीक रेस्पेक्ट में, db upon dt से ही इंडिकेशन मिला है, और फिर करेंगे आएगा differentiate x को, क्योंकि आप तो differentiate करेंए t के लिए, क्योंकि आप सोच रहे होगे कि सर्फ d x q में लेके चले हैं और differentiate करेंए t के respect में उसका एक वीजन है, reason यह है कि मुझे db upon dt दिया होता है, तो db upon dt से ही मुझे indication मिला है कि मैं differentiate करूँगा तो टीक रेस्पेक्ट में, क्यों, क्योंकि मैं d upon dt के place पे put कर दूँगा 8, जो मुझे लाइन दी के लिए, मैं यहाँ पे 8 put कर दूँगा, और जो ठेज एक्स में हो रहा है, with respect to time, dx upon dt, वो मैं यहाँ से ही मुझा दूँगा, क्योंकि जब आप differentiate कर रहे हो इसको टीक रेस्पेक्ट में, इसको टीक रेस्पेक्ट में, तो जब आप differentiate करोगे x q को, as a t q market होगे, तो जब t q market होगे, तो बन जाएगो 3 t square, it means 3 x square, लेकिन t नहीं था, x था, इस्तौपर्टी अजिम किया था, तो अब दोबार से करोगे, आप x को differentiate को आजाएगा, dx upon dt, ठीक है, differentiate कर रहे हैं, लेकिन x दिया है, x को t market होगे, लेकिन जब x को t market होगे, तो हम दोबार differentiate करेंगे, x को t square aspect में, means dx upon dt आजाएगा, ठीक है, यह मैंने जान उसके किया, यह दिया है, क्योंकि मुझे, dx upon dt दिया होगा, मैं dx upon dt आजाएगा, dx upon dt में यह से निकाल दूँगा, और उस dx upon dt को मैं surface area को जो differentiate करोण तीक में, means dx upon dt निकाल दूँगा, तो वहाग मैं dx upon dt को आजाएगा, तो आजाएगा, यह मेरा मेंजाएगा, में surface area में होने वाला change को निकालना, with respect to time, ठीक है, अब surface area में तो time regarding change होगा, वो depend करेगा, जब side में चेंद होगा, भाई कि side में change हो रहा है, side पहले 5 TQ की, तब surface area कुछ और होगा, side 10 हो जाएगा, तो तब कुछ और होगा, तो यह तरही rate of change, side में हो रहा है, तब यह तो surface area में होगा, तब यह तो उसके volume में होगा, अब जिसके dimension में change होगा, तो surface area में change कैस हो जाएगा, और volume में change कैस हो जाएगा, नहीं होगा, तो मैं यहां पे दीवर्टों डिटीक का इस तो पर रहा हुआ, dx upon dt निकाल में जी, कितना आएगा, यह तरह हैगा, 8 upon 3x square, ठीक है, इस तरह से में पास्टों, dx upon dt आचुका है, 8 upon 3x square, अब पास करणाओ surface area जी, surface area होगता है, six time of side square, क्यों होगा, अब इसको differentiate करणाओ with respect to t, और हम निकाले हैं, dx upon dt, इस तो, 12x, तो dx upon dt आएगा, आएगा, तो यह में पास आएगा, dx upon dt, इस तो, 12x, dx upon dt, आएगा, आएगा, मेरे पास dx upon dt पहले भी है, कितना है, 8 upon 3x square, रखो जाएगा, so dx upon dt, बस दू, 12x into, 8 upon 3x square, 3-4s, कि यह मेरे पास आजाएगा, 4x into 32 upon dt, ठीक है, इस तरह से मेरे पास में, surface area में, time के साथ होने वाद चेंज आचुका है, 32 upon dt, बटको question में कहा रहे हैं, कि जब side, length of and age, last में यह question में, जब length of age, 12 cm हो जाएगी, तो तब वो change कहां तक पहुँच जाएगा, question यह है, it means, आपको, length of, side, वो दिये 12, जाएगी, so d, s upon dt equals 2, 32 upon x equals 2, 32 upon 12, 2, जाएगी जे, 4, 3 है, 4, 8, 8 upon 3, it is your required answer, चलिया जी, इसके बाद देख लिए, आप यहाँ पे question number 3, question number 3, में कहा रहे है, the radius of a circle, एक circle है, इसके radius के बाद कर रहे है, is increasing uniformly, uniformly means, without acceleration, ठीक है, जीन हो रहा है, जीन हो रहा है, यहीं जीन हो रहा है, वो कहा रहा है, the radius of a circle is increasing uniformly, at the rate of 3 cm per second, circle e radius में जीन हो रहा है, और कैसे हो रहा है, 3 cm per second, second represents the time, so we can write, dr upon dt equals to 3 cm per second, it is question number 3, in the first circle, or your radius is R, so we, I will carry it, through carry here, find the rate, and means the area of circle is increasing, when radius is 10 cm, जैने कि अब वो बात कर रहे हैं, अब बात कर रहे हैं, regarding to the area, अब सुनो, circle का area क्या होता है, वो होता है, 5 cm per second, अब देखो, dr upon dt को मुझे यूज करना है, जब दिया है, मुझे यूज करना है, तुम्हें यहां पे area को, क्योंकि हमें निकारना है, rate of change of area, तो मैं यहां पे इस equation को, तो रिपर्जेंट कर रहे हैं, every circle के area को, differentiate करोगा with respect to time, और ऐसा करने से मेरे पास में, area में होने वाला change आ जाएदा, with respect to time, जिसको बात कर रहे हैं, ठीडे, चलिए, तो मैं सो differentiate करोगा भी, differentiate with respect to t, यह मेरे पास, area d a upon dt equals to, 2 pi r, ठीड है, r square को, as a t मगने हैं, ठीड़ 2 pi r, object करेंगे r को तुबार से, तो यह जाएगा, d a upon dt, चलिए, d a upon dt, यह मेरे पास रहेगा, 2 pi r, d r upon dt यह फुद दिया हुआ है, 3 cm per second, रखिए इसको 3, so it will be, 6 pi r, लेकिन हमें को rate of scale of area तब निकाले हैं, जब बारे पास पी जो radius है, वो 10 cm हो जाएगी, तो हम लिखेंगे, d a upon dt was to, 6 pi r, when r is 10, so we have, 6 pi into r is 10, so result is, 65, और यही आपकर required answer है, ठीक है, तो इस तरह से, एक question हम कर रहे हैं, question तीन तक पूरे हो चुके हैं, ठीक है, देखो question बहुत ही simple है, हो सकता हो कि आपको तोड़ ठीकर लग रहे हो, बड़ ऐसा नहीं है, सबसे पहले question पाप पढ़ेंगे, तो वहां तक आपको यह समझना है, कि हमें क्या दिया जा रहा है, और क्या हमसे वह पूछ रहे हैं, ठीक है, rate of change किसके regarding हो रहा है, और किसके regarding हमें निकानना है, जब आप यह बात समझ लेंगे, तो question अपने हाँ होते चले जाएंगे, दूसरा यहां पर touch है, थोड़ा mensuration का, वह कभी area की बात करेंगे, circle में कभी बात करेंगे, क्यूब में कभी rectangle में, आगे जब चलोगे तो बात करेंगे वह सिलिंडर में, ऐसे वह करते रहेंगे, ठीक है, तो यहां आपको जो part है, mensuration वाला, आपका वह strong होना चाहिए, ठीक है, अब देखेंगे, question number one है, circle के जो area है, उसके regarding बात कर रहे थे, question number two में, q पे आ गए, उसके बाद में question number three पे वापस circle में आ गए, कि circle में जो radius है, उसमें change दिया है, time के regarding, 3 cm per second, और पूछ रहे हैं कि भई जब radius में change हो रहा है, 3 cm per second के हिसाब से, तो उसके area में time के regarding change कितना होगा, यानि कि हमें da upon dt निकालना है, और dr upon dt हमें दिया हुआ है, तो हमने क्या किया, circle का area लेकि चले हम, pi r square, उसको differentiate किया, t के regarding, और d a upon dt हमने वहाँ से निकाल लिया, जो आ चुका है, 2 pi r into dr upon dt, but according to the question, dr upon dt, वो मेरे पास में कितना है, वो just 3 cm है, जो कि आप देख भी रहे होंगे, तो इस तरह से, हमने question यहां पे किये हैं, ठीक है, और इन question को आप भी ऐसी करेंगे, सिर्फ यहां पे ध्यान देना है आपको इस बात पे, कि हमें question के अंदर क्या दिया जा रहा है, और क्या हमसे पूछ जा रहा है, ठीक है, और जो दिया है पहल उसको समझ यह, फिर जो निकानना है, फिर उसको समझ यह, और तब जाकर कि आप इन question को कर पाऊगे, ठीक है, question करना इतना typical नहीं, जितना आप समझ रहे हैं, सिर्फ आपको यह समझना है, कि rate of change, मुझे किसके regarding दिया जा रहा है, और किसके regarding वो हमसे पूछ रहे हैं, ठीक है, दूसरा जो आपका part है, उसके formula आप याद रखना, और question 3 से आगे, हम अपनी next video में discuss करेंगे, अभी आप 6.1 डालेंगे, question 3 तक करेंगे, और इससे पहले जो example दिये हुए हैं, वे भी आप आज बैठके करेंगे, ध्यान रहे हैं, रफ नोट बुक पे पहले उनको आप वसोल करेंगे, और फिर तब जाके उनको आप फिर में नोट करेंगे, एक्जामपल सभी करने हैं, क्योंकि एक्जाम में एक्जामपल भी आते हैं, आप जानते हैं, class 10 का बोड एक्जाम दे चुके हैं, ठीक है, तो 6.1 डालेंगे, question 3 तक करेंगे, और इसके जो पहले एक्जामपल दिये हैं, exercise से पहले, वो भी आप करेंगे, ठीक है, ऐसा नहीं कि आप example छोड़ देंगे, एक्जामपल भी इतना ही important होते हैं, जितना की exercise question होते हैं, तो इस तरह से आज आप 6.1 में question number 3 तक इनको पुरा करेंगे, और बाकी हम कर discuss करेंगे अपनी next वीडियो में, ठीक है, यह आपको आज का task है,